पहली बार ऐसा हुआ है कि इस बार शांती से यहां चछट मन रहा है क्योंकि इस बार निगम पार्शत हमारा आमाधी पार्टी का है इस बार आपको धरने पर नहीं बैठना पड़ा है जैसे समीति हैं बहुत कुछ अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स में भी होते हैं तो उसमें भी हमें देखना है कैसे हम व्रतधारियों को मदद करें कि यहां आने में उनको को दिक्कत ना हो रास्ता साफ हो जगा क्योंकि इसमे को हर वर्ष बेटा बनके लोगों की सेवा करते रहा हूँ और हम लोगों को मां शक्ती दे कि हम ऐसे ही उंके साथ निभाते कंदने कंदमिला काम करते रहे और हमारे चस्ध पर धर्यों को जो सुक सुआ हब हो सकती है उसमें हम और बहयठर कर सकते है वो हमें रास्ता दिखा पूरे देश में छटपर्व की शुरुवात हो चुकी है दिली की विमिन जगाओं पर नएने छटगाट बनाए जा रहे हैं दौरका विधानसवा में लगबग 35 घाट तयार किये गए हैं और इसके इलावा गली महलों में और भी घाट है जिनमें सहयोग जा रहा है दिली सरक अगर मैं पूरी दिली की बात करूं तो लगबग एक हजार घाट पे दिली सरकार त्यारी की जारी जिसमें टेंट लाइट साउंड एंबुलेंस टॉइलेट घाट बनाना सारी सुक्ष विदा देनी तो इस तरह के सब्सक्राइब दिली द्वार का विधानसवा की बात पे दिली सरकार के सहीयोग से कर रहे हैं और इस बार सबसे अच्छी बात यह है कि सामाइब निगम पार्षत हमारा आमादी पार्टी का है। इस बार दरने पर नहीं बैठना पड़ा हमारा अविधा इस सुक्सुविदायें जो दिली सरकार दे रहे हैं बढ़ाये देना चाहत्ता हूं और बहूंन पार दूसरा उनका सब्सक्राइब निर्देश जितने भी विधायक हैं या पार्षद हैं कि अपने छेत्र के छट घातों पर जाके दौरा करना और सभी समीतियों से बात करके जो हर संभव मदद हो सकती है वो देना क्योंकि कुछ ऐसी मदद भी होती है जो दिखती नहीं है जैसे समीतिये बहु इनको प्रॉपर रास्ता मिले तो तमाव असी त्याद इसको लेके करनेये और मुझे बहुत खुषी है कि इस बार भी हर वर्ष के बात ही दौरका वीधान समय बहुत बहतर छट होने जा रही है लगभग कि दौरका विधान समय के पर्टिकुलर बात करें तो कितना फंड सरकार की तरफ से लगाए जा रहा है लाइटों पर साउंड सिस्टम पर जो बना जा रहे हैं घाट इन सब देखिए फंड की जहां तक बात है तो हमने जितने घाट थे सबका एक टेंडर होता है क्योंकि पारदर्शी तरीका है इसमें लगभग लगभग मुझे लगता है फ् पढ़ा देते हैं कि इतना फंड है इतना है हमें मतलब है कि हम हमारी समीतियां जो काम कहें वो काम एक्जाक्त होना चाहिए उसमें कोई कमी निए ने चहीं कौल कॉलिटी में कॉइए तो उसमें हमलोग कोशिश होती है नी तो क्या होता है कि आप टेंडर की अगर बात करो सब्सक्राइब करते हैं तो हमारे लगबख सभी घाटर पर सरकारी टेंट लग रहे हैं और यह तो समीतियां बताएंगी उनको में हमारा में दे जो व्रतधारी हैं जो समीतियां उनका सैटिसफेक्शन होना चाहिए वह सैटिसफाइड है तो हम भी सैटिसफाइड और मुझे लगता है कि समीति वाले बताएंगे अगर कुछ कमी है तो उसको भी हम पूरा करें चाहिए देखे मैं उनसे यह प्रातना करूंगा कि वह अपन निभाते रहें कंदर से कंदमला काम करते रहें और हमारे चट फ्रतधारीयों को जो सुक्सविदा हो सकती है उसमें हम और बहतर कैसे कर सकते हैं वह हमें रास्ता दिखाते रहें बहुत बहुत शुक्रिया तो यह देखिए एक बार छट की तस्वीर आप दिखा दिए जो घाट यहाँ बनाये जा रहे हैं एक दो तीन चार पांच पांच से छे चिव कि स्च學 ड़ाड यहाँ बनाये जा रहे हैं पेंट कर दिया गया है अब इसमें पानी भरा जाएगा और उस पानी के अंदर जो महिलाये हैं वरतधारी जो महिलाएं है वो खड़ी होंगी और इस पर्व की खास बात ही होती है कि इसमें उकते और डूकते सूरे को नमन किया जाता है और यही इसकी पवितरता है यही इसकी सुन्दरता है परशाद में तमाम फलपूल होते हैं बहुत सारी चीज़े होती हैं परशाद के अंदर भी तो यह हिंदुस्तान की सुन्दरता है कि इस तरह के भवे त्योहार हिंदुस्तान में बनाए जाते हैं और बहुत अच्छी बात है कि दिली सरकार इस पर दिल लगा कर काम कर रही है परशाद सब्रवी इंडिया टाइम क्रिफोर नियुज़